हेलो फ्रेंट्स कैसे आप लोग आई होप यौल आ दूइंग रेट यार्ट सोर्च व रिकृट्मेंट बिजन स्टेडिस लास ट्वेल्ट के एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पर बेस्ट काफी बार आप लोगों से कोशन पूछा दाता है आप लोग किसी बीएक्जाम के अंदर आप लास्टेवेपश करो उसमें देखो किस टेप की कोशन से किस्ट्री इस टैफ के मंट्िपल चोइस है son अउड ज्यादा कैसे टेपव किशन से खीन डिट्री बेस्टलंब करेंगा इसका लिंक मैं आपको नीचे दिस्कूश ने दूंगा य पिलेंगे आप लोगों पिछले जो कि आपके बोड़ एक्साम में कई बार कोशन भी रिपीट होते हैं मैं आपको दिखाता हूँ कि किस टैप से कोशन इसमें रहने वाले हैं तो बच्चो इस पेपर में ऐसा होता है जैसे जो आपके पेपर में कोशन साहीं हैं उनके साथ मे अपको कोशन दिया होता है साथ में डीटेल एक्सेंशन भी होती है ठीक है अंसर तो दहीं है साथ में आपको डीटेल्ट एक्सेर साथ मिलेगी बहुत सब्सक्राइब हो गया है इसके आपको नीचे ले सकते हो हुआ अब आते हैं विच्चोर तो सोटक्र बिटमेंट की तरफ तो बहु दो तरह के उते हैंने इंटेर्नल सोट helps एकको यूसर इक स्जानल सोर्स झाहले इंटर्ण्रेपों में में दू थे हैं पहला ओता है ट्रांस्फर देखो रिक्रीतमेंट क्या होता है मतलब वह झाता है तो ट्रांसफर क्या होता है alert इंटर्णली अप्लइज को ले ले जैसे मानलो मेरी company है इसकी दो ब्रणच चीज़ें है मेरी अधिक दो ब्रांच चीज़ें हैं यहाँ पर इंप्लइज कंम यहाँ पर फांच जाद हैं तो मैंने उठाके पर ट्रांसफर कर दिया ठीकर करने से क तो मैं इंवे से किसी एक को प्रमोट करके सीनियर मैंचर मैनेजर बना दूगा इसको बना करों इसको बच्चों इससे क्या बेनिएट हुआ मुझे भा़र से एंपलोई नहीं लाना पड़ा तो इंटरनल सोर्से की रहते हैं कि से मेरी कॉस्ट हो जाती है कि कॉस्ट से विए इससे मेरा टाइम से होता है यह बेनिफिट है इससे जो एंप्लोई उसमें काफी ज़्यादा मोटिवेशन रहता है लेकिन इसके कुछ रॉबक्स भी है कि मुझे फ्रेश चैनल नहीं आएंगे तो में अंदर फ्रेश चैनल नहीं होगा एंप्लोई काफी इसको हायर करेंगे भार से इसको बहुत बच्छो एक्स्टर्णल सोर्स इसको कही किताब के इंदर डायरेक्ट रिकृट्मेंट भी बोलते हैं तो बच्छो डायरेक्ट में क्या होता है कि जो भी आपकी कंपनी आपने ऑफिस के बार लगा दो कि भाई हमें इस ताइप के इस टैब के वरकर के नीड राएं अपने कई बर देखवागा लिखा उता वेशकता है सेल्स्मेन की सेल्सकी किरवस्ट के आपने देखा होगा तो बच्छो इसको बुलते हैं डायरेक्टमेंट या फिन फैक्त помог दूसर तरीखा होता है external social recruitment का होता है बच्छो casual callers casual callers को नोते कई बर हमारी company में लोग आते हैं और apply कर देते हैं किसर हमें ये job के लिए apply करना है तो हम लोग उनकी application को submit कर लेते हैं हमने on the spot job नहीं देते हैं लेकिन future में जब भी हमें vacancy हमारी खाली होती हुत तो हम इनको call करके बुला लेते तो इनको बोलते हैं कैजियल कॉलर्स थर्ड आते बच्चों एडवर्टीजमेंट क्या होती है कई बार न्यूजपेपर में टेलीवीजन में कई लाइसी के अपने एड़ दिख्योंगी एजन्ट बने तो काफी बर हम लोग एडवर्टीजमेंट यह वह दान के तुम भी कर सकते हैं अपनी काम कराती है सियां सिव्पमीब्र देटी मेंाव करते हैं ऊपर वाली दिखिवर्ण अपॉल्मेंट एक्सचेंज भी बोल देते हैं नेक्स आता है बच्चों एड्यूशन इंस्टिउशन या फिर एकमपस स्यूड़ में में यह होता है कि हम लोग कॉलेश से बच्चों को हायर कर लेते हैं हमारी कंपनी के अंदर यह भी बहुत सही तरीका है काफी जादा पैसे बच जाते हैं नेक्साद है रेक्मेंडेशन फ्राम एंप्लोईज ले लेते हैं उनको बोलते हैं बतारो तुम्हारे भाई बंदू या दोस्ति आ रहा है तो उसको अप्लाई करा सकते हो इसके लाव नेक्साद है लेबर कॉंट्रेक्टर्स आपने कई बार देगो जो ठेकेदार होते हैं ज इंटर्नल सोर्शिस हो गया और यह जो दूसरा में आपको बताएगी इसके भी कुछ बैनेफिट्स होते हैं कि आपको फ्रेश चलेंट मिलता है वाइडर चॉइस होती है आपके पास है ठीक है फ्रेश नेंड़ कि यसके अंदर आपको वाइडर चॉईस मिलेगी आपको इ की मेरिट्स होते हैं external sources के अपने मेरिट्स और इंटरनल sources के अपने मेरिट्स और डी मेरिट्स है यह topic काफी ज़ाद important था इसलिए मैंने आपको specifically अलग से topic करा आया है कि इसके लागों कोई भी दिक्कत अगर आप लोगों लग रही तो आप लोग में इसे comment करके पूछ सकते हो तब तक के लिए all the very very best चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ मिले के बेल एकन को प्रेस कर देना ताकि लेटेस वीडियो और अपडेट्स आप लोगों सबसे पहले मिलते रहे थांक्यू